आज हम पढ़ेंगे Transduction. Transduction एक ऐसा प्रोसेस है जो बेसिकली बैक्टीरियम को दूसरे बैक्टीरियम में ट्रांसफ़र करने का एक मीन्स होता है। यहाँ पे virus as a host carrier use किया जाता है, वो एक वेक्टर की तरह काम करता है जो एक बैक्टीरियम के डीएनए को या एक बैक्टीरियम के पार्ट ऑफ डीएनए को दूसरे बैक्टीरिया में ट्रांसफ़र करता है। इसी तरीके से एक बैक्टीरियम दूसरे बैक्टीरियम को अटैक पर कर पाता है। Let's start with the topic transduction. Transduction जैसा कि हमने पहले भी कहा एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे एक बैक्टीरियम वायरस को अपना कैरियर बना के, अपना वेक्टर बना करके दूसरे बैक्टीरियम में ट्रांसफ़र हो जाता है। इस प्रोसेस को पहली बार डिस्कवर किया था जिंडर एंड लेडरबर्ग ने इन 1952 में। ठीक है, Transduction में एक स्मॉल पोर्शन जेनेटिक मटेरियल का बैक्टीरियल सेल के उस कैरियर के साथ, किसी भी कैरियर के साथ ट्रांसड्यूसिंग पार्टिकल के तौर पे कैरी करके दूसरे bacteria में ट्रांसफ़र हो जाता है। एक जो बैक्टीरियोफाज होता है वो इसका एक मेन बहुत इंपॉर्टेंट वेक्टर माना जाता है। बैक्टीरियोफाज एक ऐसा वायरस होता है जो कि bacteria को इन्फेक्ट कर सकता है। हम जैसा जानते हैं कि bacteria एक ओमनी प्रेजेंट ऑर्गेनिज्म है और वायरस ही एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है बैक्टी-, जो कि बैक्टीरियम को इन्फेक्ट कर सकता है किसी भी वे में। तो इधर बैक्टीरियम को कोई दूसरा bacteria इन्फेक्ट कर सकता है, सॉरी अटैक कर सकता है, या फिर वायरस अटैक कर सकता है। इस Transduction के प्रोसेस में हम वायरस को यूज़ करते हैं जो कि बेसिकली बैक्टीरियोफाज नेचर का होता है। बैक्टीरियोफाज bacteria सॉरी वायरस होता है, बैक्टीरियोफाज होता है। ठीक है, बैक्टीरियोफाज में अ, जब कोई बैक्टीरियोफाज इन्फेक्ट करता है दूसरे सेल को तो वो उसके किसी जो भी नॉर्मल प्रोसीजर होता है उसका, जो भी नॉर्मल लाइफ प्रोसेस होता है उसको डैमेज करने लगता है या फिर उसको स्लाइटली अपने हिसाब से चेंज करने लगता है। एक उसको ऐसा फेवरेबल कंडीशन में ले आता है जिसमें वो खुद को भी सर्वाइवल में आ, मदद कर सके। वो जिसका जो डीएनए रेप्लिकेशन मशीनरी होता है होस्ट बैक्टीरियम का, वो वायरस के आ, अपने खुद के डीएनए की कॉपीज़ के साथ साथ उस बैक्टीरियोफाज की जो जीनोम होता है, जो बैक्टीरियोफाज का जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसका भी कॉपीज़ बनाने लग जाता है साथ में इस इन्फेक्शन के बाद, इस अटैक के बाद। तो होता क्या है कि जब जब आ, कोई भी बैक्टीरियम सेल में इस तरीके से फाज आके अटैच हो जाता है तो जो फाज का जो भी जीनोम होता है वो बैक्टीरियम में आ जाता है और उसके बाद यहाँ पे इसके इंटर करते ही यहाँ पे जो बैक्टीरियम का अपना डीएनए होता है, जो अपना जेनेटिक मटेरियल होता है, वो फ्रैगमेंट्स में बट जाता है, वो हाइड्रोलाइज हो जाता है, क्योंकि जो उस बैक्टीरियोफाज जो साइकिल प्रोसेस करता है, जो जिस प्रोसेस से ये अपना काम करता है, वो लाइटिक नेचर का होता है। इसमें यहाँ जो बैक्टीरियम का जो डीएनए होता है वो हाइड्रोलाइज कर जाता है। जब यहाँ पे डीएनए, बैक्टीरियम का जो डीएनए होता है उसके फ्रैगमेंट्स हो जाते हैं, उसके साथ साथ जो बैक्टीरियोफाज का जीनोम होता है उसके भी फ्रैगमेंट्स हो जाते हैं। बाद में आगे चलकर ये फ्रैगमेंट्स एक दूसरे से कंबाइन हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं और इसी प्रोसेस में ऐसा होता है कि जब पैकेजिंग होती है तो बैक्टीरियोफाज का जो कैस्पिड होता है, बैक्टीरियोफाज का जो कैस्पिड होता है वो इंक्लोज कर लेता है बैक्टीरियल जीनोम को और इस तरीके से वो एक बैक्टीरियोफाज जीनोम बन जाता है जो कि दूसरे बैक्टीरियम को काफ़ी इजीली इन्फेक्ट कर लेता है, काफ़ी इजीली अटैक कर लेता है। और इस पूरे प्रोसेस को हम लोग लाइसोजेनेसिस, लाइसोजेनी कहते हैं, लाइसोजेनिक साइकिल कहते हैं। ठीक है, जो वायरस होता है ये जब बैक्टीरियोफाज का जो जीनोम होता है जो कैस्पिड में इंक्लोज हो जाता है, बैक्टीरियम जीनोम जो रहता है ये तभी उस बैक्टीरियल सेल से बाहर निकल पाता है जब उस बैक्टीरियम सेल की डेथ हो जाती है या उस सेल को लाइसिस, उस सेल में लाइसिस हो जाती है। ठीक है, जब होस्ट सेल मरता है या जब होस्ट सेल में लाइसिस होता है उसके बाद ही ये जो बैक्टीरियोफाज जीनोम होता है ये उस एनवायरनमेंट में, उस सराउंडिंग में, उस कल्चर में फ्री हो जाता है ताकि वो दूसरे बैक्टीरियम को इन्फेक्ट कर सके। ठीक है, इसी से आगे चलकर दूसरे बैक्टीरियम भी इन्फेक्ट होते हैं और Transduction का प्रोसेस लाइटिक साइकिल के साथ साथ कंटिन्यू करते चला जाता है। जो इन्फेक्टेड, जो इंजेक्ट होता है, जो डीएनए इंजेक्ट होता है वो पैकेट हो करके ही दूसरे बैक्टीरियम को इन्फेक्ट करता है। ठीक है, इस तरीके से बैक्टीरियल डीएनए जो होता है वो एक बैक्टीरियम के सेल से दूसरे बैक्टीरियम के सेल में ट्रांसफ़र हो जाता है। इस जो डीएनए का ट्रांसफ़र होता है उससे बहुत ज़्यादा नए नए तरीके के रिकॉम्बिनेंट्स बनने लगते हैं और ये काफ़ी हद तक जेनेटिक इंजीनियरिंग में मदद करता है। ठीक है, ये था एक शॉर्ट नोट्स transduction के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like, share and subscribe. और अगर आपको botany से रिलेटेड या बायोलॉजी से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पढ़ना है तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। अब हम ये समझ लेते हैं कि यहाँ पे एग्जैक्टली होता क्या है transduction में। इस बैक्टीरियम सेल में ये जो बैक्टीरियम जीनोम होता है यहाँ पे फाज अटैच कर जाता है और जो ज-, फाज का जो जीनोम होता है उस सेल के अंदर एंटर कर जाता है। उसके बाद उसके एंट्री के बाद जो बैक्टीरियल जीनोम रहता है वो हाइड्रोलाइज कर जाता है, बैक्टीरियम जीनोम फ्रैगमेंट्स में टूट जाता है और साथ ही साथ जो कैस्पिड से आया हुआ जो ये वायरस का जो जीनोम रहता है वो भी बैक्टीरियल सेल के अंदर एंटर करके हाइड्रोलाइज कर जाता है। उसके बाद मैच्योरेशन होता है बैक्टीरियल सेल के अंदर, जहाँ पे डीएनए रेप्लिकेशन से बहुत सारे जीनोम्स के कॉपी बनते हैं और साथ ही कैस्पिड के भी बहुत सारे हेड्स बन जाते हैं, जहाँ पे फिर उसके बाद पैकेजिंग होती है। जो बैक्टीरियल जीनोम होता है वो इनकैप्सुलेट कर लेता है कैस्पिड हेड और उसके बाद ये एक नया फाज बन जाता है जो कि किसी भी दूसरे होस्ट को, किसी भी दूसरे बैक्टीरियम सेल को इन्फेक्ट कर सकता है। और इसी तरीके से जब वो इन्फेक्ट करता है तो होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन होता है और, अ, रिकॉम्बिनेंट bacteria का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, ये था transduction के ऊपर एक बहुत सा छोटा सा नोट्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और अगर आपको ये टॉपिक समझ आया तो please like, share and subscribe. Thankyou.